Hi everyone, welcome to Exam IQ. Exam IQ की इस वीडियो में देखते हैं 20 कदम झारखंड सामान्य ज्ञान। तो झारखंड से बनने वाले 20 महत्वपूर्ण सवाल जो आने वाले भविष्य में होने वाले JPSC और JSSC के सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं 20 कदम झारखंड सामान्य ज्ञान। तो पहला सवाल क्या है? तो उन्नीस सौ उनतीस में झरिया में हुए अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? जवाहरलाल नेहरू। तो उन्नीस सौ उनतीस में झरिया में हुए अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। अगला सवाल क्या है? किस विद्रोह को अंग्रेजों ने गंगा नारायण का हंगामा का की संज्ञा दिया था? तो गंगा नारायण का हंगामा कौन सा विद्रोह? भूमिज विद्रोह। तो भूमिज विद्रोह को अंग्रेजों ने गंगा नारायण सिंह का हंगामा भी बोला था। तीसरा सवाल देख लेते हैं, बिरसा मुंडा को पहली बार जेल से कब मुक्त किया गया था? तो बिरसा मुंडा को जेल से पहली बार 30 नवंबर अठारह सौ संतानवे को छोड़ा गया था। और 30 नवंबर अठारह सौ सत्तावन को संतानवे को कौन से जेल से छोड़ा गया था? हजारीबाग जेल से। ये भी माइंड में रखिएगा। अगला सवाल क्या है? मुंडा विद्रोह के किस नेता को 30 नवंबर अठारह सौ संतानवे को ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया की हीरक जयंती मनाने के अवसर पर मुक्त किया गया था? वो तो देख लिए थे, बिरसा मुंडा हजारीबाग जेल से। पांचवा सवाल क्या है? तो बिरसा मुंडा द्वारा 25 दिसंबर 1899 को अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने का निर्णय कहाँ लिया गया था? तो बिरसा मुंडा द्वारा 25 नवंबर 1899 को अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने का निर्णय कहाँ से लिया गया था? डुम्बारू बुरू से, यानी कि डुम्बारू पहाड़ी से। तो सही आंसर हो जाएगा डुम्बारू बुरू से। छठा सवाल क्या है? कुडुक उरांव की, कुडुक जो है उरांव जनजाति की भाषा है, तो ये तो कुडुक कौन से भाषा परिवार की भाषा है? तो सही आंसर हो जाएगा द्रविड़ श्रेणी की भाषा है। तो कुडुक जो है द्रविड़ श्रेणी की भाषा है। और इस सवाल JSSC में कई बार पूछा भी गया है। अगला सवाल देख लेते हैं, बिरसा मुंडा ने किसे अपना आंदोलन की धार्मिक सामाजिक शाखा का प्रमुख बनाया? यानी धार्मिक बिरसा मुंडा ने जो अठारह सौ निन्यानवे में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था, तो इस विद्रोह के दौरान धार्मिक सामाजिक शाखा का प्रमुख किसको बनाया गया था? तो सोमा मुंडा हो जाएगा। और, और इस आंदोलन के दौरान आपको बताना है तो सेनापति किसको बनाया था? तो सेनापति बिरसा मुंडा ने किसको बनाया था, ये आपको कमेंट करके बताना है। यानी कि धार्मिक आंदोलन के प्रमुख थे सोमा मुंडा, यानी कि सेनापति बताना है आपको। शंख नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो शंख नदी का उद्गम स्थल कहाँ पे है? गुमला हो जाएगा, सही आंसर गुमला। तो शंख नदी का उद्गम स्थल गुमला। अगला सवाल देख लेते हैं, तो घाटशिला के महल पर अंग्रेजों का कब्जा कब हुआ था? तो घाटशिला के महल पर अंग्रेजों का कब्जा 22 मार्च सत्रह सौ सड़सठ को हुआ था। और अंग्रेजों का झारखंड क्षेत्र में प्रवेश कब हुआ था, किस इलाके से कब हुआ था आपको बताना है। तो झारखंड में अंग्रेजों का प्रवेश कौन से साल हुआ था और किस इलाके से हुआ था? सिंहभूम के इस क्षेत्र से हुआ था अंग्रेजों का प्रवेश पहली बार झारखंड में। और घाटशिला के महल पर अंग्रेजों का कब्जा बाईस मार्च सत्रह सौ सड़सठ।
अगला सवाल देख लेते हैं। तो झारखंड में साक्षरता दर 2001 में चौवन पॉइंट वन थ्री परसेंट थी, जो 2011 की जनगणना में बढ़ के कितना परसेंट हो गई है? तो इसका सही आंसर है 66.4%। तो 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड का कुल साक्षरता दर कितनी है? 66.4%। ग्यारहवां सवाल देख लेते हैं। कार्तिक उरांव के नेतृत्व में अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद की स्थापना कब हुई थी? तो कार्तिक उरांव के नेतृत्व में अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद की स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी। तो सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ अड़सठ। अगला सवाल देख लेते हैं। तो शिवाजी समाज की स्थापना किसने की थी? तो शिवाजी समाज की स्थापना किसने की थी? विनोद बिहारी महतो ने। तो विनोद बिहारी महतो ने शिवाजी समाज की स्थापना की थी। और इस शिवाजी समाज की स्थापना का विलय कौन से पार्टी बनाने के दौरान कर दिया गया था? तो झारखंड मुक्ति मोर्चा बनने के दौरान विनोद बिहारी महतो ने अपने शिवाजी समाज और शिबू सोरेन ने सोनोत संथाल समाज की का विलय करके झारखंड मुक्ति मुक्ति मोर्चा का निर्माण किया था। अगला सवाल क्या है? तो झारखंड में किस स्थान पे केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान स्थित है? तो झारखंड के कौन से स्थान पे केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान है? तो जलगोड़ा आंसर हो जाएगा, तो जलगोड़ा में स्थित है। अगला सवाल देख लेते हैं। शिबू सोरेन सोरेन द्वारा सोनोत संथाल समाज की स्थापना कब की गई थी? तो शिबू सोरेन के द्वारा सोनोत संथाल समाज की स्थापना 1970 में की गई थी। इसे दो सवाल है। तो सोनोत संथाल समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? शिबू सोरेन। और कब किया गया था? 1970। अगला सवाल क्या है? झारखंड की समस्याओं के निराकरण हेतु गठित संस्था संस्था का नाम क्या था? आदिवासी महासभा। तो आदिवासी महासभा जो थे झारखंड की समस्याओं के निराकरण के लिए गठित किया गया था। अगला सवाल क्या है? मुख्यमंत्री जन वन योजना के तहत वृक्षारोपण की न्यूनतम एवं अधिकतम सीमा कि, कितनी है? एक एकड़ से पचास एकड़। तो मुख्यमंत्री जन वन योजना के तहत न्यूनतम एक एकड़ में लगा सकते हैं और अधिकतम कितने एकड़ में? अधिकतम पचास एकड़ में आप पौधा लगा सकते हैं इस और इस पर सरकार सब्सिडी भी देती है। अगला सवाल क्या है? फॉसिल पार्क राज्य के किस जिले में है? यानी कि जीवाश्म पार्क राज्य के कौन से जिले में है? तो साहिबगंज में। और राजमहल की पहाड़ी भी कहाँ पे है? साहिबगंज जिले में भी है, ये भी माइंड में रखिए। दलमा गज अभ्यारण्य झारखंड के किस जिले में है? तो दलमा हाथी अभ्यारण्य झारखंड कौन से जिले में है? जमशेदपुर। जमशेदपुर भी बहुत ज़्यादा ऑप्शन में दिया जा, जाता है, लेकिन जिले जिले में है तो जिले की बात क्या हो जाएगा? पूर्वी सिंहभूम। तो दलमा हाथी अभ्यारण्य जो है झारखंड के पूर्वी सिंहभूम में स्थित है। अगला सवाल क्या है? पारसनाथ पहाड़ी झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो पारसनाथ पहाड़ी झारखंड के कौन से जिले में स्थित है? तो पारसनाथ पहाड़ी झारखंड के गिरिडीह जिले में स्थित है। और पारसनाथ पहाड़ी से तीन से चार सवाल पूछे गए हैं। कौन कौन से सवाल पूछे जाते हैं?
तो पारसनाथ पहाड़ी झारखंड कौन से धर्म से संबंधित है? जैन धर्म से। और पारसनाथ पहाड़ी जो है झारखंड की सर्वोच्च चोटी है, सबसे ऊंची चोटी है। इसकी ऊंचाई कितनी है? तेरह सौ पैंसठ मीटर है। अगर फीट में भी पूछा गया है JSSC में तो चौवालीस सौ अस्सी फीट हो जाएगा। और पारसनाथ पहाड़ी झारखंड के गिरिडीह जिले में है। बीसवां सवाल क्या है? तो राज्य में जल संरक्षण के लिए डोभा निर्माण किस साल शुरू किया गया था? तो डोभा निर्माण की प्रक्रिया झारखंड में 2016 से शुरू की गई थी। तो ये थे 20 का दम झारखंड से बनने वाले 20 महत्वपूर्ण सवाल। तो thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।